जैसा देश वैसा भेष, देखते रहिए Aap Ka Sandesh हवा सिंह चहल के साथ। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज मेरी कई कृषि वैज्ञानिकों से बात हुई है, क्योंकि कई किसान भाई पूछ लेते हैं कि आप तरह तरह की वीडियो डालते हो, कोई खेती के बारे में भी कुछ बताइए। तो मैं आपको आज एक नई खेती के बारे में बताता हूँ जो मैंने गुजरात और राजस्थान में देखी है। और वो खेती है दोस्तों खजूर की, जो कि आसान भी है, संभाली भी जा सकती है। ये मैंने घर पर कुछ प्रयोग के लिए पौधे रखे हुए हैं और हॉर्टिकल्चर से मैं दो पौधे खजूर के लाया था। ये वो खजूर है, ये देखिए, ये, ये दो पौधे हैं, ये खजूर के हैं, ये, ये खजूर है। और ये देखिए, इसका तना जब एक फुट से ऊंचा हो जाएगा तब इसको खजूर लगने शुरू हो जाएंगे। तो और वो खजूर थोड़े नहीं होंगे दोस्तों, बहुत बड़ी मात्रा में, यानी कि मैंने राजस्थान में देखे और गुजरात में तो ये बेर की तरह बिकते हैं कच्चे। सौ रुपये किलो का रेट था, मैं गया था गुजरात में तब लिए थे पिछले साल। और पक्के हुए तो ये और भी ज़्यादा बहुत महंगे बिके हैं। और ये देखिए, ये कुछ मैंने यहाँ फूल और ये लगाए हैं। ये देखिए, आज मैं पूरी जानकारी आपको खजूर के बारे में दूंगा। कुछ वैज्ञानिकों से मेरी बात हुई है और मैंने अखबार में ही पढ़ा, उस बारे में भी मैं आपको अवगत कराऊंगा। तो ये कुछ फूलों के पौधे जो घर पर आप रख सकते हो, कितने शानदार ये लगते हैं। ये देखिए, कोई भी टूटा हुआ बर्तन भी आपके पास है, घड़ा है टूटा हुआ, उसमें भी आप गमला बना कर इन्हें रख सकते हो। और ये देखिए कितने शानदार लग रहे हैं, रंग बिरंगे फूल इसमें लगे, वो सफ़ेद है। और इसी तरह ये दीवार के ऊपर है, ये पौधे लगे हुए हैं। और जैसा कि खजूर मैंने बताया, उस खजूर के बारे में मैं आपको पूरी डिटेल से बताता हूँ। अब उस खजूर की जानकारी के लिए आइए मैं लिए चलता हूँ आपको स्टूडियो। हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हवा सिंह चहल, संपादक Aap Ka Sandesh. दोस्तों, आज किसानों के बारे में कुछ बताना चाहूँगा। दोस्तों, एक खजूर की खेती है, मैंने गुजरात में भी देखी थी, राजस्थान में भी देखी है और आज मैंने अखबार में ही पढ़ा। कई दोस्त पूछ भी लेते हैं किसान भाई कि भाई कोई खेती की ऐसी तकनीक बताओ, क्योंकि ये हर बार जीरी, हर बार गेहूं, यही मोटी मोटी कपास है या ईख है, यही खास पांच चार किस्में हैं जो आप लगातार बोते रहते हो, जिससे एक तो खेती का उत्पादन पर फर्क पड़ता है और दूसरा दोस्तों ये ज़्यादा पैदा नहीं देती, क्योंकि इसमें लाई पेट चलाई गुजारा है। और जो बंदे, जो किसान भाई खेती ठेके से ज़मीन ले करते हैं, उनको तो और भी महंगी पड़ती है, फिर वाजिब भाव भी नहीं मिल पा रहे हैं और गुजारा ही चलता है बस। क्या हुआ, एक दो वाणा लकड़ गया भाई, कोई थोड़ी घनी पैदावार खेती से मिल गई और ज़्यादा इसमें कुछ नहीं मिल रहा। हाँ, कमर्शियल खेती करो आजकल, या तो हर्बल खेती है या फिर इस तरह की खेती जो खजूर की है, मेवा है खजूर, गजब के रेट मिलते हैं, बहुत ज़्यादा होता है। और एक ख़ास बात और बताऊं दोस्तों, ये पूरी उम्र में सिर्फ एक ही बार लगाया जाता है, यानी कि दो तीन पीढ़ी आराम से बैठे खाओ, एक बार इसको लगा दो और फिर इसकी रखवाली करके इसे पर पैदावार इतनी लो, इसको मेंटेन रखो, इसको देखभाल इसकी रखो, समय पर खाद पानी जो भी कुछ उपचार इसका है वो समय पर करते रहो और वैज्ञानिकों की सलाह भी लेते रहो साथ साथ, क्यों अभी आपका इतना तजर्बा नहीं है, नई नई खेती है और इसको अपनाओ। राजस्थान और गुजरात में मैंने देखा सौ रुपये किलो तो कच्चे बिक रहे हैं बेर की तरह, और जब ये पक जाता है तो दो सौ रुपये किलो तक के रेट हैं। तो दोस्तों इससे बढ़िया और क्या होगा, दस हज़ार रुपये क्विंटल अगर कोई चीज़ बिकेगी आपकी, और फिर थोड़े नहीं होते, एक एकड़ में बहुत ज़्यादा हो जाते हैं ये। अब मैं आपको कुछ बताऊं इसके बारे में, कहावतें भी बहुत हैं। पेड़ों में पेड़ बड़ा खजूर, चढ़ जाए तो मेवा चाख ले, पड़ जाए तो चकनाचूर। ये एक पुरानी कहावत है दोस्तों। और इसी तरह एक संत कबीर का भी दोहा है कि बड़ा हुआ तो क्या हुआ, बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पथिक को छाया नहीं, फल लगे अति दूर। क्योंकि ये दोस्तों बहुत ऊंचा पेड़ हुआ करता और अब भी है जो पुराने लगे हुए हैं, बहुत ऊंचा है, चालीस पचास फुट पर जाकर उस पर फल लगता है। तो उस फल से कोई ज़्यादा हमें मज़े वाली बात नहीं है, क्योंकि लगाते तो अब भी हैं वही हैं। हॉर्टिकल्चर का तो ज़माना अब आया, हर अब लगने लग गए हैं। अब राजस्थान के गंगानगर ज़िले में इस तरह के वो पौधे लगाए गए हैं, वो बहुत ही बढ़िया बोनी किस्म के ये हॉर्टिकल्चर द्वारा लगाए गए पौधे हैं दोस्तों। और इन ये बताया है वह ये गजब की चीज़ है। इसमें ये है, राजस्थान के गंगानगर ज़िले में छह सौ बीघा में करीब चालीस से पचास हज़ार क्विंटल की पैदावार ली जा रही है, जिसकी कीमत कई करोड़ रुपये है, यानी चार पाँच करोड़ रुपये कीमत है कच्ची पैदावार। वैसे तो दस करोड़ से ऊपर बैठ जाएगा जाए अपना इस तरह बेचोगे जो कर ये किलो किलो में बेचने लाग रहे, और पैकिंग कर कर बढ़िया बेचोगे तो और भी बड़ी मार्केटिंग है। लेकिन चालीस से पचास हज़ार क्विंटल की पैदावार ली जा रही है, जिसकी कीमत करोड़ों रुपया में है। एक बीघा में करीब दस लाख से बारह तेरह लाख रुपया के ये उतरते खजूर, और पूरी उम्र में एक ही बार ये पौधे लगाने हैं।
सौ सवा सौ साल उम्र है एक खजूर की, इस तरह लगाओगे तो। और इससे भी ज़्यादा फल भी ज़बरदस्त है। गुजरात में टिश्यू कल्चर विधि से पौधे लगाए जा रहे हैं। खजूर की खेती से एक एकड़ में बारह तेरह लाख की पैदावार आराम से ले सको हो। और ख़ासकर नई पीढ़ी के जो किसान हैं, इन्हें की उम्र में ये अच्छी फ़सल देंगे। हमारे जैसे तो पुराने हो गए बुज़ुर्ग, अगर हम भी अब लगाएँगे तो हमारी अगली पीढ़ियों को काम आएँगे वो, क्योंकि सौ सवा सौ साल थोड़े नहीं होते, दो तीन पीढ़ी, चार पीढ़ी तक भी इसमें इसकी फ़सल खाती रहेंगी। तो दोस्तों, आज मैं इतना ही आपको ये कहना चाहूँ था कि ये बड़ा सिस्टम है और इसको इस तरह की खेती अपनाओ आप। क्यों आप सरकार के ऊपर टकटकी लगाए बैठे हो? सरकार को भी रेट देने पड़ेंगे, आपकी मार्केटिंग भी ज़बरदस्त बनेगी। तो एक ही फ़सल के पीछे ना पड़ के इस तरह की खेतियाँ करो, हर्बल खेती करो, खजूर की खेती करो, और भी कई तरह स्ट्रॉबेरी वगैरह बहुत खेतियाँ ऐसी हैं जो दवाइयों के भी काम पौधे बहुत आते हैं, फूलों की खेती है, फलों की खेती है, सब्ज़ियाँ भी वो तो एक ही चीज़ के पीछे पड़े हैं, इसीलिए आप घाटे में हो, इसीलिए आप सरकार के ख़िलाफ़ बार बार आपको प्रदर्शन करने पड़ रहे हैं। तो मैं यही कहूँगा कि फटाफट इसको अपना लो और भैया लगाने शुरू करो।
जैसा देश वैसा भेष, देखते रहिए Aap Ka Sandesh हवा सिंह चहल के साथ।